नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं unique medicine YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सिप्ला के Seroflo Inhaler के बारे में। दोस्तों, ये आता है डोज काउंटर के साथ में। इसके साथ ही अगर हम इसके साल्ट की बात कर लें तो इसमें salmeterol and fluticasone propionate inhalation पाया जाता है। इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग 120 मीटर डोजेज होता है। आरएक्स मेडिसिन है तो प्रिस्क्रिप्शन वाली मेडिसिन है, कभी भी आपको खुद से नहीं लेनी है। थोड़ा सा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तो इसे पसंद आता है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इस मेडिसिन के क्या-क्या फायदे होते हैं। तो दोस्तों, ये एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है जिसके फायदे आपको मिल जाते हैं, जैसे किसी पेशेंट को दमा हो जाता है या अस्थमा की समस्या हो जाती है या उनको लगातार रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम की वजह से खांसी लगी रहती है और इसके साथ ही फेफड़ों की समस्या हो जाती है, तो इस तरह के जो रोगी होते हैं उनके लिए ये मेडिसिन काफ़ी बेनिफिट्स देती है, उनके लिए काफ़ी फ़ायदा देती है। और इसके साथ ही अगर किसी को कोप डी की समस्या हो जाती है तो उनके लिए भी ये मेडिसिन अपने बहुत अच्छे फ़ायदे करती है। तो दोस्तों, ये हुई इसके फ़ायदे की बात। अब थोड़ा सा बेसिक इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। रेड स्ट्रिप मेडिसिन है, शेड्यूल एच कैटेगरी वाली मेडिसिन है, तो कभी भी आपको खुद से नहीं लेनी है। यहाँ साफ मेंशन है कि इसको बिना किसी वैलिड डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के इसको ना ही सेल करना है, ना ही इसको खुद से खरीद के यूज करना है। दोस्तों, ये एक इनहेलर की फॉर्म में है तो इसका कोई आपको ओरली यूज नहीं करना है, इंजेक्शन की फॉर्म में यूज नहीं करना है, ये आपको इनहेलेज करनी है, यानी आपको एज अ इनहेलेशन लेना है, इसका इनहेलर के तौर पर इसका यूज करना है। दोस्तों, सिप्ला का ब्रांड है, काफी भरोसेमंद मेडिसिन है और ये आपको मिल जाती है। इसकी अगर हम एमआरपी की बात कर लें तो ये छः सौ पिचासी रुपये में आपको मिल जाती है, जो कि सभी करों के साथ में मिल जाती है। यहाँ इसका बैच नंबर हो जाता है और यहाँ इसकी मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट हो जाती है। दोस्तों, सितंबर 2023 तक इस मेडिसिन की लाइफ है, यानी इसकी एक्सपायरी है। अब थोड़ा सा हम इसका इंडिकेशन, वार्निंग्स वगैरह जान लेते हैं। ये आपको एक इनहेलर की फॉर्म में इस तरह से मिल जाती है, जो कि इसको प्रेस करके तब इसको इनहेल किया जाता है। दोस्तों, थोड़ा सा इसका साल्ट हम देख लेते हैं तो इसमें सालमेटेरोल 25 mcg पाया जाता है और इसके साथ ही फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट पाया जाता है 250 mg, जो कि इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग पाया जाता है। दोस्तों, यहाँ क्वांटिटी सफिशिएंट भी इसमें पाए जाते हैं, जो कि प्रोपेलेंट होते हैं HFA। अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो इसको डायरेक्शन के लिए इसमें जो लीफलेट दिया होता है उसको पहले आपको अच्छी तरह से पढ़ लेना है, समझ लेना है और जिस तरह से आपके डॉक्टर बताते हैं उस तरह से इसको यूज़ करना है। दोस्तों हमेशा इसकी जो वैलिड डोज होती है, जो आपके डॉक्टर बताते हैं उतनी डोज लेनी होती है, कभी भी इसकी रिकमेंड डोज से ज़्यादा नहीं लेनी होती है। दोस्तों ये एक प्रेशराइज्ड कंटेनर है जो कि आपको सनलाइट और हीट से दूर रखना है, इसको पंचर नहीं करना है, जलाना नहीं है। तो इस तरह से आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है और इसको खाली होने के बाद में आपको तरीके से इसको डिस्पोज ऑफ करना है। दोस्तों आंखों से दूर रखना है, यूज़ करते समय आंखों में इसका जो गैस की फॉर्म है वो आपकी आंखों में नहीं जानी चाहिए, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है और इसको अच्छी तरह से सेक करना है, यानी अच्छी तरह से हिला लेना है। यूज़ करने से पहले इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये सिप्ला के द्वारा बनाया हुआ बहुत अच्छा ब्रांड है, इसको मैन्युफैक्चर किया है सिप्ला ने और ट्रेडमार्क कंपनी है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। बहुत अच्छे इसके ब्रांड जो है बाकी की मेडिसिन में भी आते हैं जो कि मिल जाते हैं। दोस्तों इसके साथ ही बात कर लेते हैं इसके कुछ साइड इफेक्ट की। तो साइड इफेक्ट के केस में जो ऐसे पेशेंट होते हैं इसका यूज़ करते हैं उनको हेडेक वगैरह हो सकता है, वॉमिटिंग की जैसा उनको फील हो सकता है, वॉमिटिंग जैसा, और इसके साथ ही नोजिया वगैरह की समस्या हो सकती है। तो ये साइड इफेक्ट सभी पेशेंट में देखने को नहीं मिलते हैं, कुछ एक पेशेंट में ये साइड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों डोज के केस में अगर हम बात करें तो ये आपकी ज़रूरत और डॉक्टर की सलाह के अनुसार होती है, इसका कोई लिमिट डोज नहीं है। ये रोगी को जिस तरह से ज़रूरत लगती है और जिस तरह से उसके डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं उस तरह से इसकी डोज लेनी होती है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में। Thanks for watching this video, good bye, जय।